नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जनरल स्टडी पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये सारे एस्पेक्ट्स हम इस आर्टिकल की डिस्कशन में कवर करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कंटेक्स्ट की। हाल ही में अस्सीवीं all India presiding officers conference को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने अपनी स्पीच में India के कॉन्स्टिट्यूशनल डिजाइन में जो checks and balances and separation of powers का कंसेप्ट है, इसको हाईलाइट किया। ये दोनों कंसेप्ट काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, इनको अभी हम डिटेल से समझेंगे। लेकिन राइटर ये बोलते हैं, देखो पिछले कुछ सालों में ये दोनों जो कंसेप्ट्स हैं सेपरेशन ऑफ पावर के और चेक्स एंड बैलेंसेस के, ये कंसेप्ट्स कमजोर हुए हैं। क्यों हुए हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे। पहले बेसिक्स की बात करते हैं। Doctrine of separation of power क्या है? देखो, कोई भी डेमोक्रेसी तीन पिलर्स पर टिकी होती है। लेजिस्लेटिव, फॉर एग्जांपल पार्लियामेंट या फिर स्टेट असेंबली, जिसके द्वारा कानून बनाया जाता है। दूसरे नंबर पे एग्जीक्यूटिव, एग्जीक्यूटिव मतलब सरकार, जैसे सेंटर में अभी एनडीए की गवर्नमेंट है। तीसरे नंबर पे judiciary, supreme court, high court, ये जुडिशरी में आते हैं। देखो सेपरेशन ऑफ पावर्स का कंसेप्ट ये बोलता है, ये तीन ब्रांचेज लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी, ये तीनों ब्रांचेज वही फंक्शंस परफॉर्म करेंगी जिनको संविधान ने इनको परफॉर्म करने के लिए बोला है। जैसे लेजिस्लेटिव ये कानून बनाएंगे, एग्जीक्यूटिव उनकी, उनको इंप्लीमेंट करेंगे और जुडिशरी कानूनों को या फिर एग्जीक्यूटिव के डिसीजंस को रिव्यू करेंगे। कोई भी ब्रांच दूसरी ब्रांच के काम में इंटरफेयर नहीं करेगी। अगर देखो कानून बनाना लेजिस्लेटिव का काम है तो जुडिशरी कानून नहीं बनाएगी, एग्जीक्यूटिव कानून नहीं बनाएंगे। अगर कानूनों को या फिर उनकी इंप्लीमेंटेशन को रिव्यू करना जुडिशरी का काम है तो ये काम लेजिस्लेटिव के द्वारा और एग्जीक्यूटिव के द्वारा नहीं परफॉर्म किया जाएंगे। सिंपल मतलब है, जैसे देखो OnlyIAS ऑर्गेनाइजेशन है, OnlyIAS में जो टीचर है वो सिर्फ टीचिंग करेगा, वो मैनेजमेंट में नहीं इंटरफेयर करेगा। और जो मैनेजमेंट है, जिसका काम मैनेजमेंट करना है, वो सिर्फ मैनेजमेंट करेगा, वो टीचिंग में नहीं इंटरफेयर करेगा। जिसका काम कंटेंट बनवाना है वो सिर्फ अपने काम पे फोकस करेगा। तो ये सिंपल एग्जाम्पल है सेपरेशन ऑफ पावर्स का। अब क्वेश्चन ये उठता है कि सेपरेशन ऑफ पावर्स का कंसेप्ट आया क्यों, मतलब ऐसा नहीं है कि सबसे पहले India के संविधान में आया था, और India के संविधान में कैसे है ये भी हम डिस्कस करेंगे, कौन-कौन से जो आर्टिकल्स हैं वो सेपरेशन ऑफ पावर्स के कंसेप्ट को मजबूत करते हैं। लेकिन हाँ, सेपरेशन ऑफ पावर्स का कंसेप्ट सबसे पहले India में नहीं आया था। यूएसए और दूसरी डेमोक्रेटिक कंट्रीज का जो संविधान है उनमें भी ये कंसेप्ट देखने को मिलता है। आया क्यों था सेपरेशन ऑफ पावर्स का कंसेप्ट? ये देखो, इसलिए ये इंश्योर करने के लिए कि कोई भी ब्रांच बहुत ज्यादा मजबूत ना हो जाए, अपने हाथों में एक्सेसिव पावर्स को ना जमा कर ले। अगर देखो पावर्स का सेपरेशन ना हो तो क्या होगा, जुडिशरी अपने हाथों में पावर्स को जमा करती जाएगी, वो फंक्शंस भी परफॉर्म करने लगेगी जो एग्जीक्यूटिव के द्वारा किए जाते हैं, वो फंक्शंस भी परफॉर्म करने लगेगी जो लेजिस्लेटिव के द्वारा परफॉर्म किए जाते हैं। तो डेमोक्रेसी जो कि तीन पिलर पे टिकी होती है, जुडिशरी का पिलर ऐसी सिचुएशन में मजबूत हो जाएगा और वो डेमोक्रेसी ठीक से काम नहीं कर पाएगी, इमारत जो है डेमोक्रेसी की वो गिर जाएगी। तो कोई भी ब्रांच बहुत ज्यादा पावर अपने हाथों में जमा ना कर ले, ये इंश्योर करने के लिए सेपरेशन ऑफ पावर का कंसेप्ट होता है। अब आप संविधान में प्रोविजंस देख लीजिए सेपरेशन ऑफ पावर्स के कंसेप्ट से संबंधित। आर्टिकल 50, आर्टिकल 50 साफ तौर पे बोलता है स्टेट स्टेप्स लेगा ताकि जुडिशरी को एग्जीक्यूटिव से अलग किया जा सके। ये जुडिशरी की इंडिपेंडेंस को इंश्योर करने के लिए काफी ज्यादा जरूरी है, क्योंकि देखो, क्योंकि देखो अगर एग्जीक्यूटिव के पास कोई ऐसा टूल है, कुछ ऐसी पावर है जिससे वो जजेस को डरा सके, धमका सके, दबा सके, तो फिर जुडिशरी इंडिपेंडेंट होकर काम नहीं कर सकेगी और एग्जीक्यूटिव के डिसीजन में हाँ में हाँ मिला देगी, उनको स्ट्राइक डाउन नहीं किया जाएगा, उनको अच्छे से रिव्यू नहीं किया जाएगा जुडिशरी के द्वारा। उसके बाद है आर्टिकल 122 एंड 212। देखो कोर्ट में कभी आपने क्या देखा है, पार्लियामेंट में क्या कुछ हुआ या फिर स्टेट असेंबली में क्या कुछ हुआ, उसको क्वेश्चन किया गया हो, स्पीकर के फैसले या फिर जो भी प्रोसीडिंग हुई पार्लियामेंट की या फिर स्टेट असेंबली की, वो कोर्ट में क्वेश्चन नहीं की जा सकती आर्टिकल 122 एंड 212 के अकॉर्डिंग। उसी प्रकार से क्या आपने कभी ऐसा देखा है कि पार्लियामेंट या फिर स्टेट असेंबली में कोर्ट की जजमेंट्स को डिस्कस किया जा रहा हो? नहीं। मतलब पार्लियामेंट में और स्टेट असेंबली में कभी भी किसी जजमेंट को डिस्कस नहीं किया जाता, उस पर क्वेश्चंस नहीं रेज किए जाते हैं। इवन कोर्ट में कभी मामला चल रहा हो तो ये कह के डिस्कशन नहीं की जाती कि अभी जो मामला है वो विचाराधीन है, इस पे डिस्कशन नहीं हो सकती। मतलब कोर्ट में मामला अभी चल रहा है, इस पे अभी डिस्कशन नहीं हो सकती। ये होता है अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 121 और 211। उसके बाद आर्टिकल 53 एंड 154।
ये कहते हैं, देखो यूनियन गवर्नमेंट की जो एग्जीक्यूटिव पावर है वो लाई करती है प्रेसिडेंट में, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट के जो डिसीजंस लिए जाते हैं वो प्रेसिडेंट के नाम पे लिए जाते हैं, और उसी प्रकार से स्टेट गवर्नमेंट की जो एग्जीक्यूटिव पावर है वो लाई करती है किसमें, गवर्नर में। और प्रेसिडेंट एंड गवर्नर दोनों को इम्यूनिटी हासिल होती है सिविल एंड क्रिमिनल लायबिलिटी से। उसके बाद है, मतलब सिविल एंड क्रिमिनल केसेस नहीं चल सकते, लिमिटेशंस हैं। उसके बाद आर्टिकल 361, देखो प्रेसिडेंट और गवर्नर ये जो डिसीजन लेते हैं अपनी पावर्स को यूटिलाइज करते हुए और संविधान में जो इनको ड्यूटीज परफॉर्म करने के लिए कहा गया है, तो जो भी फंक्शंस परफॉर्म किए जाते हैं प्रेसिडेंट के द्वारा या फिर गवर्नर के द्वारा, ये अपने डिसीजंस के लिए आंसरेबल नहीं है कोर्ट में। ये हमने डिस्कस किया concept of separation of power का। अब मैं एक क्वेश्चन आपसे पूछना चाहता हूं। मान लिया कि सेपरेशन ऑफ पावर का कंसेप्ट है हमारे संविधान में, ताकि कोई भी ब्रांच पावर को सेंट्रलाइज ना कर सके अपने पास, लेकिन हाइपोथेटिकल सिचुएशन मान लीजिए कर ली, मतलब जुडिशरी लेजिस्लेटिव के डोमेन में घुस रही है, कानून बना रही है जुडिशरी, और जो काम एग्जीक्यूटिव के हैं यानी सरकार के हैं, पॉलिसी बनाना, कानून को इंप्लीमेंट करना, वो काम भी जुडिशरी के द्वारा किया जा रहा है, तो क्या बात समझ गए आप? बात मैं ये पूछना चाहता हूं, वैसे तो सेपरेशन ऑफ पावर कंसेप्ट में मना किया है कि कोई एक ब्रांच दूसरी ब्रांच में नहीं घुसेगी, लेकिन अगर घुस जाती है, कोई एक ब्रांच दूसरी ब्रांचेस के काम में इंटरफेयर करने लगती है, तो क्या? इसी के लिए एक दूसरा कंसेप्ट है, concept of checks and balances का। इस कंसेप्ट का देखो सिंपल मतलब ये है कि जब कोई ब्रांच एक्सेसिव पावर जमा कर लेती है अपने पास, अपनी मनमानी करने लगती है, दूसरी ब्रांचेस के डोमेन में घुस के काम करने लगती है, तो फिर बाकी ब्रांचेस के पास ऑप्शन होता है कि जो ब्रांच अपनी मनमानी करने लगी है उसको कंट्रोल किया जाए, उसको चेक किया जाए, एक बैलेंस इस्टेब्लिश किया जाए। <clears throat> मैं आपको एग्जांपल देता हूं। देखो, अगर मान लीजिए कोई जज बिल्कुल अपनी मनमानी करने लगता है, वो ऐसे फैसले देने लगता है कि जो एग्जीक्यूटिव के द्वारा लिए जाने चाहिए, जैसे कोई पॉलिसी बनाना या फिर इवन कानून भी बना देता है कोई जज, कायदे से उसे ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि ये एग्जीक्यूटिव का काम है, ये लेजिस्लेटिव का काम है, लेकिन कोई जज मनमानी करने लगता है ऐसा, तो फिर ऑप्शन उपलब्ध है कि उस जज की इंपीचमेंट हो सकती है पार्लियामेंट में। आपने प्रोसीजर पढ़ा होगा कैसे हाई कोर्ट के जज या फिर सुप्रीम कोर्ट के जज की इंपीचमेंट पार्लियामेंट में हो सकती है। तो ये जो इंपीचमेंट है ना, यही है चेक।
मतलब जो जज थे वो अपनी मनमानी कर रहे थे, तो फिर उनको चेक किया गया पार्लियामेंट के द्वारा जज को इंपीच करके। उसी प्रकार से जैसे देखो, सरकार का काम यह होता है कि जनता ने उनको चुना है, जनता की भावनाओं को देखते हुए डिसीजन लेना, जनता के वेलफेयर के लिए डिसीजन लेना। लेकिन अगर सरकार अच्छे से काम नहीं करती है, जनता की भावनाओं को पूरी तरह से इग्नोर कर देती है, करप्शन में संलिप्त हो जाती है, तो फिर पार्लियामेंट में, स्टेट असेंबली में एग्जीक्यूटिव यानी कि यानी सरकार की अकाउंटेबिलिटी फिक्स की जा सकती है। जवाब दीजिए, क्वेश्चन आवर में क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि भाई आपने ये पॉलिसी क्यों बनाई, सरकार को जवाब देना पड़ेगा। तो जो ऑप्शन उपलब्ध होता है लेजिस्लेटिव के पास सरकार से क्वेश्चन पूछने का, क्वेश्चन आवर के माध्यम से या फिर दूसरे टूल्स के माध्यम से, ये क्या है? ये चेक है। तो ये हमने एग्जाम्पल्स देखे। अब थोड़ा सा डिटेल से भी देख लीजिए, जो लेजिस्लेचर्स हैं वो कैसे कंट्रोल कर सकते हैं जुडिशरी को और एग्जीक्यूटिव को। जुडिशरी के ऊपर चेक रखा जा सकता है लेजिस्लेचर के द्वारा, कैसे? जजेस को इंपीच करके। इसके साथ साथ अगर कोर्ट के द्वारा कोई जजमेंट दी जाती है तो फॉर एग्जांपल पार्लियामेंट में बिल पास करके उस जजमेंट को नलीफाई भी किया जा सकता है। लेजिस्लेचर एग्जीक्यूटिव के ऊपर कैसे चेक रखते हैं? नो वो नो कॉन्फिडेंस वोट की सहायता से। अगर कोई सरकार ठीक से काम नहीं करती है तो पार्लियामेंट में या फिर स्टेट असेंबली में उस सरकार के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस वोट लाया जा सकता है। इसके साथ साथ जैसा हमने डिस्कस किया, question hour and zero hour ये भी टूल्स हैं एग्जीक्यूटिव की अकाउंटेबिलिटी फिक्स करने के। सबसे लास्ट में है इंपीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट। नेक्स्ट है एग्जीक्यूटिव कैसे चेक कर सकते हैं जुडिशरी एंड लेजिस्लेचर्स को। देखो, जुडिशरी में जजेस की जो अपॉइंटमेंट होती है, खास करके high court and supreme court के जजेस की अपॉइंटमेंट, देखो सिलेक्शन तो कोलिजियम सिस्टम के द्वारा किया जाता है, लेकिन फाइल भेजी जाती है प्रेसिडेंट के पास, प्रेसिडेंट साइन करते हैं तभी जजेस की अपॉइंटमेंट होती है, प्रेसिडेंट जजेस को अपॉइंट करते हैं। अगर किसी जज के चरित्र पर कोई दाग है तो सरकार वापस भेज सकती है फाइल को कोलिजियम सिस्टम को कि आप इस डिसीजन को फिर से कंसिडर कीजिए। हालांकि कोलिजियम रिकंसिडर करने के बाद भी सेम जज का नाम दे देता है प्रेसिडेंट को, जो कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एड एंड एडवाइस से काम करते हैं, यानी सरकार के एडवाइस से काम करते हैं, तो फिर प्रेसिडेंट को उसी पर्सन को जज अपॉइंट करना होगा हाई कोर्ट में या फिर सुप्रीम कोर्ट में। नेक्स्ट, एग्जीक्यूटिव कैसे कंट्रोल करते हैं लेजिस्लेचर्स को? एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेचर्स को चेक कर सकते हैं डेलीगेटेड लेजिस्लेशन की सहायता से। डेलीगेटेड लेजिस्लेशन का क्या मतलब है? जैसा देखो नाम से ही पता लगता है, कि अगर कोई इंडिविजुअल दूसरे को अपनी कुछ पावर दे देता है तो मतलब इसको कहते हैं डेलीगेट करना, रिस्पॉन्सिबिलिटी को डेलीगेट करना। ये वर्ड आपने काफ़ी बार सुना होगा, जब कोई एक पर्सन दूसरे पर्सन को अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी दे देता है। तो डेलीगेटेड लेजिस्लेशन का मतलब है जब लेजिस्लेचर अपनी जो कानून बनाने की पावर है वो दे देता है एग्जीक्यूटिव को, और फिर सरकार को मिल जाती है कानून बनाने की पावर। पर्टिकुलर मामलों में ऐसा होता है, ऐसा नहीं कि ओवरऑल ही लेजिस्लेचर ने अपनी जो पावर है कानून बनाने की वो एग्जीक्यूटिव को सौंप दी, नहीं। ऐसा कब होता है ये? देखो, ये तब होता है जब कोई कानून बनाने की बात आती है, जैसे फार्मूला मान लीजिए जो हाल ही में बने, एक ऊपर ऊपर का ढांचा पार्लियामेंट से पास हो जाता और लिख दिया जाता कि इससे संबंधित जो रूल्स हैं वो एग्जीक्यूटिव के द्वारा बनाए जा सकते हैं। इसका रिजल्ट क्या निकलेगा? कायदे से जो चीज उस कानून में होनी चाहिए थी, अब ये लिख दिया गया है कानून के अंतर्गत कि इससे संबंधित जो रूल्स हैं वो एग्जीक्यूटिव के द्वारा बनाए जा सकते हैं, मतलब पावर एग्जीक्यूटिव के पास आ गई। तो ये होता है डेलीगेटेड लेजिस्लेशन। सबसे लास्ट में जुडिशरी कैसे कंट्रोल कर सकती है एग्जीक्यूटिव को और लेजिस्लेचर को? देखो, जुडिशरी तो सिंपली जुडिशरी के पास पावर होती है कानून को स्ट्राइक डाउन करने की अगर वो संविधान के अगेंस्ट है। इवन सरकार के द्वारा जो भी डिसीजंस लिए जाते हैं उनको रिव्यू जुडिशरी के द्वारा किया जा सकता है। हमारे संविधान में जुडिशरी, जुडिशियल रिव्यू का प्रोविजन है और ये बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है। अब बात करते हैं कैसे चेक्स एंड बैलेंसेस का जो कंसेप्ट है वो पिछले कुछ सालों में कमजोर हुआ है। वीकेंड लेजिस्लेचर स्क्रूटिनी, देखो पार्लियामेंट में कानून बना दिए जाते हैं लेकिन वो कमेटीज के पास नहीं भेजे जाते। अब देखो सीधा सीधा पार्लियामेंट में बिना कमेटीज को बिल भेजे या फिर बिना डिस्कशन हुए कानून बन जाएंगे, तो इसका मतलब तो सरकार की चली ना। सरकार के पास नंबर होता है पार्लियामेंट में या फिर स्टेट असेंबली में, सरकार ने अपनी मर्जी से बिल पास करवा लिए और कानून बन गए, तो बाकी जो लेजिस्लेचर्स हैं उनका तो कोई रोल रहा ही नहीं। तो लेजिस्लेचर्स का रोल तो तब होगा ना कानून बनाने में अच्छे से, तब कमेटीज के पास भेजे जाएं बिल, प्रॉपर डिस्कशन हो, फिर अमेंडमेंट्स हो, सभी लेजिस्लेचर्स के जो सजेशन निकल के आए उसके आधार पर। लेकिन हो क्या रहा है, फोर्टीन लोकसभा में सिक्सटी परसेंट बिल भेजे गए थे कमेटीज के पास, जैसे डिपार्टमेंटल रिलेटेड स्टैंडिंग कमेटीज, और फिफ्टींथ लोकसभा में सेवेंटी वन परसेंट भेजे गए थे और सिक्सटींथ लोकसभा में सिर्फ ट्वेंटी सेवन परसेंट बिल कमेटीज के पास भेजे गए। नेक्स्ट है जुडिशियल एक्टिविज्म। देखो काफ़ी बार जुडिशरी एग्जीक्यूटिव या फिर लेजिस्लेचर के डोमेन में जाकर काम करने लगती है, जैसे राष्ट्रगान के लिए खड़ा होना जरूरी है सिनेमा हॉल्स में मूवी स्टार्ट होने से पहले, हाईवेज के आसपास सौ मीटर के दायरे में कोई शराब का ठेका नहीं होना चाहिए, ऐसे आदेश समय समय पर आपने देखा होगा जुडिशरी दे देती है। ये काम जुडिशरी का नहीं है, ये काम एग्जीक्यूटिव का है।
उसके बाद थ्रो एग्जीक्यूटिव एक्सेसेस। एग्जीक्यूटिव देखो कई बार अपने हाथों में बहुत ज़्यादा पावर कॉन्सेंट्रेट कर लेता है, जैसे सी आई सी, आर टी आई, ये जो मैकेनिज्म्स या फिर इंस्टीट्यूशंस हैं ये कमज़ोर हो जाते हैं। काफ़ी सारे एक्ट्स हैं उनको भी मिसयूज़ किया जाता है एग्जीक्यूटिव के द्वारा। उसके बाद नेक्स्ट है judiciary being opposing checks and balances. देखो जुडिशरी खुद ही नहीं चाहती कि जुडिशरी में ट्रांसपेरेंसी आए। नाइन्टी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की सहायता से एक नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन आया था जिसे स्ट्राइक डाउन कर दिया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। अगर ये कमीशन आ जाता तो जुडिशरी में जजेस की जो अपॉइंटमेंट है वो ट्रांसपेरेंट होती, करप्शन कम होता, लेकिन जुडिशरी ने इसे स्ट्राइक डाउन कर दिया। इसका मतलब सीधा सीधा जुडिशरी नहीं चाहती कि जुडिशरी में ट्रांसपेरेंसी आए। हालांकि जुडिशरी का तर्क यह था कि इस कमीशन की सहायता से जुडिशरी में इंटरफेरेंस बढ़ेगी एग्जीक्यूटिव की, इसलिए हमने इसे स्ट्राइक डाउन किया है। बट कोलिजियम सिस्टम में ट्रांसपेरेंसी लाने के लिए जुडिशरी ने अभी भी कुछ नहीं किया है। नेक्स्ट है weakened opposition in India. Opposition देखो हमारे देश में काफ़ी कमज़ोर हो गया है, खास करके पिछली दो लोकसभा की टर्म्स में। कांग्रेस को कितनी सीट्स आई? 44 आई थी शायद पिछली बार, और इस बार शायद बावन आई है, है ना। तो बिल्कुल मतलब इतनी सीट्स के साथ भी वैसे देखो अपोजिशन इफेक्टिव हो सकता है, बात सीट्स की नहीं है। अब क्या बोलूं मैं, बात सीरियसनेस भी नहीं बोला जा सकता क्योंकि ये पॉलिटिक्स वाला पॉइंट हो जाता है। लेकिन कुछ भी हो, अपोजिशन कमजोर है, अपोजिशन एग्जीक्यूटिव की अकाउंटेबिलिटी नहीं फिक्स कर पा रहा है। उसके बाद नेक्स्ट है करना क्या चाहिए। जुडिशरी को देखो एग्जाम्पल सेट करना चाहिए। जुडिशरी को सबसे पहले तो खुद में ट्रांसपेरेंसी लानी चाहिए और उसके बाद लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव के द्वारा जो भी डिसीजंस लिए जाते हैं उनको रिव्यू करे अगर जुडिशरी के पास आते हैं बिना खौफ के और इंटीग्रिटी के आधार पर। उसके बाद नेक्स्ट है लेजिस्लेटिव इंपैक्ट असेसमेंट। जब भी देखो कोई बिल आता है पार्लियामेंट में या फिर स्टेट असेंबली में पास होने के लिए, तो पहले उसकी असेसमेंट होनी चाहिए कि बिल के पास होने के बाद सोशल Society पे क्या असर पड़ेगा, इकोनॉमी पे क्या असर पड़ेगा, एनवायरनमेंट पे क्या इंपैक्ट होगा, एडमिनिस्ट्रेटिव इंपैक्ट क्या होगा, हर एक डायमेंशन में जाके सोचा जाए अगर ये बिल पास हो जाता है तो क्या इंपैक्ट होगा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर फार्म बिल्स जब पार्लियामेंट में आए थे तो उससे पहले असेसमेंट होना चाहिए था कि इन बिल्स के पास होने के बाद एनवायरनमेंट पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा, इकोनॉमिक एफिशिएंसी आएगी या फिर नहीं आएगी, सब कुछ पहले से असेस होना चाहिए। इवन बाद में भी असेसमेंट होनी चाहिए। बिल के पास होने के बाद यानी कानून बनने के बाद इंप्लीमेंटेशन कैसे हो रहा है तब भी असेसमेंट हो। नेक्स्ट सजेशन है strengthen the role of opposition. Opposition के रोल को मजबूत बनाना कैसे? शैडो कैबिनेट की सहायता से ये एक ऑप्शन हो सकता है। शैडो कैबिनेट का कंसेप्ट देखो ब्रिटिश कैबिनेट सिस्टम में है। इसमें क्या होता है, जैसे मान लीजिए सरकार में मिनिस्टर्स हैं, प्रधानमंत्री मोदी हैं, फाइनेंस मिनिस्टर हैं निर्मला सीतारमन, Agriculture मिनिस्टर हैं नरेंद्र तोमर। उसी प्रकार से अपोजिशन में भी एक एक समकक्ष शैडो प्राइम मिनिस्टर होगा। For example Rahul Gandhi shadow prime minister और जयराम जयराम रमेश मान लीजिए shadow environment minister, P Chidambaram मान लीजिए शैडो फाइनेंस मिनिस्टर। तो शैडो कैबिनेट का ये कंसेप्ट होता है, हर एक मिनिस्टर के समकक्ष अपोजिशन में एक मिनिस्टर, वो शैडो मिनिस्टर होता है और मिनिस्टर के द्वारा जो भी डिसीजन लिए जाते हैं उनको काउंटर साइन किया जाता है शैडो कैबिनेट के द्वारा, यानी अपोजिशन के मिनिस्टर्स के द्वारा। इससे काफी फायदा होता है। कंक्लूजन में कहा जाता है, देखो अगर रिपीटेडली ऐसा होगा कि एक ब्रांच दूसरे ब्रांच में घुस के काम करेगी तो संविधान कमजोर होता है, डेमोक्रेसी कमजोर होती है। ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया। इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.